चिन्ने सूपर किंग्स आईपेल इतिहास की सबसे सफल टीमों में से एक है 2008 के पहले सीजन से ही चिन्ने सूपर किंग्स के कप्तान महिंद सिंग धोरी ही है शुरुआती दोर में भले ही T20 मैचों में कोई खास रण निती नहीं बनाई जाती थी मगर अब T20 भी बेहद बड़ा रूप ले चुका है और T20 मैचों के लिए खास रण निती बनाई जाती है खास दोर आईपेल में होने वाले रात के मैचों में तो जीत के लिए खास रखे प्लैन की जरुवत होती है क्रिकेट कॉमंटेटर हर्शा भोगले के मुताबिक आईपेल के रात के मैचों में जीत के सिर्फ दो ही मंत्र है पहला मंत्र ये है कि लगातार रन रेट को जरुवत से ज़्यादा बनाए रखा जाए मगर कई दफा रिस्क भी होता है और ये मंत्र थोड़ा सा अनप्रैक्टिकल भी लगता है वहीं हर्शा भोगले के मुताबिक जीत का दूसरा मंत्र है धोनी के कोचिंग स्कूल का मंत्र यानि धोनी मंत्र और धोनी मंत्र को फॉलो करके ही चिन्ने सुपर किंग्स पहार जैसे स्कूर को भी पार कर रही है हर्शा भोगले के मुताबिक आईपेल में धोनी का मंत्र ये है कि मैच को आखिर के ओवर तक लेकर जाए जाए और फिर आखिरी ओवर्स में जीत के लिए पूरी जान लगाई जाए इससे पहले अंतराश्टी मेचों में भी धोनी ने इसी मंत्र से कई मैच जिताए धोनी हर बार मैच को आखिर तक लेकर जाते और फिर आखरी Overs में ताबड तोड हिटिंग कर मैच को जीताते चिन्ने के पहले दोनू मैचों में भी ऐसा ही कुछ हुआ पहले मैच में Brin Bravo मैच को आखिर तक लेकर गए और फिर जीत दिलाए वहीं दूसरे मैच में सैम बिलिंक्स ने मैच को आखिर तक लेकर जाने का काम किया और फिर जडेजा और ब्रावो ने यहां भी आखरी ओवर में मैच जिता है तो अब इसी धोनी मंत्र के इस्तमाल से चेन्ने सूबर किंग्स एक बार फिर खिताब जितने की कोशिश कर रही है जो बहुत मुश्किल भी नहीं लग रहा है फ्लेम मीडिया रिपोर्ट